हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात छात्रों। आज हम कक्षा 12 की पुस्तक सृजन के अध्याय-4 को पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है बिहारी सतसई के कुछ पद। कवि हैं बिहारी। पहले हम इनका परिचय देख लेते हैं। बिहारी का जन्म पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में हुआ था और इनकी डेथ सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में हुई थी। गागर में सागर भरने वाले रीतिकाल के महान कवि बिहारी का जन्म ग्वालियर के निकट बसुआ नामक गांव में हुआ था। जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर के निकट बसुआ नामक गांव में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह सौ पचानवे में हुआ था। इनकी विशेषता ये गागर में सागर भरने वाले कवि हैं। और कौन से काल के कवि हैं ये? रीतिकाल के कवि हैं। इन बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि हमारे ट्वेल्थ में एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जाता है कि कवि का परिचय दीजिए या लेखक का परिचय दीजिए, उसमें हमारे ये बहुत ही ज़्यादा काम में आएगा। इनके पिता का नाम केशव राय था। पिता का नाम केशव राय था। उन्होंने आमेर के राजा मिर्जा जयसिंह के दरबार में पहुंचकर अल्प वयस्का रानी के मोहपाश में राज कर्तव्य भूले राजा को एक दोहे के द्वारा सावचेत किया था, सचेत किया था। काव्य पारखी राजा ने उनका सम्मान किया, वह अपने दरबार में, अ, सम्मानजनक स्थान दिया था। देखो, जयपुर के राजा थे राजा मिर्जा जयसिंह। ये एक कम उम्र की रानी के प्रेम जाल में इतने ज़्यादा फंस गए थे कि दरबार में जाना तक भूल गए थे ये, और राज कर्तव्य को पूरी तरह से भुला चुके थे रानी के प्रेम के कारण से। तो जब ये जयपुर आए थे तो इन्होंने राजा को सचेत करने के लिए एक दोहा लिख कर दिया था। वो दोहा कुछ इस प्रकार से है कि नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास इही काल, अली कली ही सो बंद्यो आगे कौन हवाल। कि ये जो रानी है ये अभी पूरी तरह से वयस्क भी हुई नहीं है। नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल, इसका विकास पूरी तरह से हुआ भी नहीं है और आप अभी आपका ये हाल है, तो जब ये पूरी युवती होगी, युवावस्था में जाएगी, तब आपका क्या हाल होगा। इस प्रकार से इसका कुछ अर्थ है। तो कवि, अ, के द्वारा लिखे गए दोहे का अर्थ राजा ने तुरंत समझ लिया। मतलब राजा कैसा था? काव्य पारखी था, काव्य को, अ, समझने वाला था और उनका कवि का सम्मान भी किया था और अपने दरबार में सम्मानजनक स्थान दिया था इस दोहे से, अ, प्रसन्न होकर। बिहारी सतसई की रचना की। बिहारी ने सतसई की रचना की। अब सतसई क्या होता है? सतसई में सात सौ दोहे होते हैं। कितने दोहे होते हैं? सात सौ दोहे। बिहारी ने भी लगभग सात सौ दोहे लिखे हैं। इनके सतसई में सात सौ तेरह दोहे हैं। तो लगभग सात सौ के करीब होने के कारण से, अ, इसको सतसई नाम दिया गया है, बिहारी सतसई।
कवि ने भक्ति, नीति, श्रृंगार, प्रकृति चित्रण, ज्योतिष एवं बहुआयामी ज्ञान पर आधारित दोहों की रचना कर अक्षय कीर्ति अर्जित की है। अक्षय कीर्ति ऐसी कीर्ति अर्जित की है, प्राप्त की है, जो कभी नष्ट नहीं हो सकती। अक्षय जिसका क्षय नहीं हो सकता, ऐसी कीर्ति, ऐसा यश कवि ने प्राप्त किया है सतसई की रचना करके बिहारी जी ने। वे निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हुए थे। कौन सा संप्रदाय में? निम्बार्क संप्रदाय में। तथा राधा कृष्ण की भक्ति की इन्होंने। बिहारी ने किसकी भक्ति की है? राधा कृष्ण की। इनके सतसई में जो ज़्यादातर दोहे हैं ना, वो राधा कृष्ण को संबोधित करते हुए लिखे गए हैं। उनकी रचनाओं में उक्ति वैचित्र्य, अन्योक्ति, अर्थ गांधीर्य, अर्थ विस्तार, आलंकारिकता तथा कल्पना की समाहार शक्ति का विलक्षण समावेश है। ये इनके काव्य की विशेषताएं हैं कि कम शब्दों में ज़्यादा कहने की योग्यता रखते हैं, विचित्रता रखते हैं, चमत्कारिक तरीके से ये अपनी बात को प्रस्तुत करते हैं। कम शब्दों में ज़्यादा अर्थ होता है, अर्थ गंभीर होता है और अलंकारों का प्रयोग भी किया गया है और समाहार शक्ति मतलब गागर में सागर भरने वाली शक्ति भी इनके दोहों में यथास्थान मिलती है। उनकी समाहार शक्ति के कारण ही कहा गया है, क्या कहा गया है कि सतसैया के दोहरे जो नावक के तीर देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। किसने कहा है ये? ये महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा है। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा है कि सतसैया के दोहरे जो नावक के तीर देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। सतसैया कौन सी सतसई? बिहारी सतसई। उसके लिए कहा गया है कि बिहारी सतसई के जो दोहे हैं ना, वो नावक के तीर के समान है, अर्थात बहुत ही छोटे तीर हैं ये, आकार में बहुत ही छोटे तीर हैं जो कि देखने में छोटे लगते हैं, घाव गंभीर करते हैं, घाव करे गंभीर। देखने में छोटे लगते हैं लेकिन जब इनका अर्थ समझ में आता है तो ये गंभीर घाव करते हैं, अर्थात इनमें अर्थ गंभीर होता है, अर्थ गांधीर्य से युक्त होते हैं इनके दोहे, जिनमें बहुत बड़ा अर्थ निकलता है। गागर में सागर भरने की योग्यता बिहारी सतसई के दोहों में समाई हुई है। प्रस्तुत पाठ में बिहारी के भक्ति, नीति और श्रृंगार के दोहे लिए गए हैं। यहाँ पे कौन कौन से दोहे लिए गए हैं? बिहारी के भक्ति से संबंधित, नीति से संबंधित और श्रृंगार के दोहों से संबंधित, श्रृंगार से संबंधित दोहे लिए गए हैं। कवि सांसारिक बाधाओं से मुक्ति हेतु राज, राधा जी की आराधना करता है। सांसारिक बाधाओं से मुक्ति के लिए, छुटकारा पाने के लिए किसकी आराधना करता है? कवि बिहारी राधा जी की आराधना करता है। तो दूसरी तरफ अपने प्रभु श्री कृष्ण को उपालंब भी देता है, व्यंग करता है कि आपको भी संसार की हवा लग गई है। मुक्तात्माओं के सानिध्य से अधम भी मुक्त हो जाता है, मतलब सामान्य पुरुष भी मुक्त हो जाता है। किसके सानिध्य से? मुक्त आत्माओं के संग से, अर्थात संगति के उसके बारे में बताया गया कि संगति का कितना प्रभाव पड़ता है। संगति के प्रभाव के बारे में यहाँ पे बताया गया कि अधम व्यक्ति अर्थात सामान्य व्यक्ति भी मुक्त आत्मा मतलब महान आत्माओं के सानिध्य में रहने के कारण, उनकी संगत में रहने के कारण से मुक्ति को प्राप्त करता है। श्री कृष्ण की बातों का आनंद रस पाने के लिए गोपियां उनकी मुरली छिपा लेती हैं। वन में कृष्ण आते ही, कृष्ण के आते ही बिना वर्षा मोर नाचने लगते हैं। उन्हें कृष्ण के आने से अर्थात कृष्ण मतलब काले रंग के होते हैं तो काले बादलों का आभास होने के कारण से मोर क्या करने लगते हैं, नाचने लगते हैं। नायक व नायिका भरे भवन में संकेतों से वार्तालाप करते हैं। झीने वस्त्रों में मतलब पारदर्शी वस्त्रों में नायिका ऐसे सुशोभित हो रही है जैसे गागर में कल्प वृक्ष की डाल सुशोभित हो रही हो। कल्प वृक्ष एक ऐसा वृक्ष है जिसके नीचे हम जो कुछ हमारी इच्छाएं होती हैं वो मांगते हैं तो वो ज़रूर पूरी होती हैं। ऐसा वृक्ष होता है कल्प वृक्ष। अब हम इस पाठ के दोहों का अध्ययन करते हैं। भक्ति, नीति और श्रृंगार के दोहे लिए गए हैं। पहला दोहा है, मेरी बहु बाधा हरो राधा नागरी सोई, जा तन की झाई परे श्याम हरित दुति होई। ये बिहारी सतसई का पहला दोहा है जो कि शुरुआत में सतसई की शुरुआत करते समय इन्होंने मंगलाचरण के रूप में लिखा है कि मेरी बहुबाधा हरो राधा नागरी सोई। बहुबाधा होता है सांसारिक कष्टों को, हरो मतलब दूर करो, राधा राधा है, नागरी मतलब चतुर है, सोई मतलब वहीं, कि वहीं राधा नागरी अर्थात वहीं चतुर राधा जी मेरी सांसारिक बाधाओं को दूर करे, कि वही चतुर राधा मेरी सारी सांसारिक बाधाओं को दूर करे। हरे मतलब दूर करे। कौन सी राधा नागरी? जहाँ तन की झाई परे श्याम हरिदुति होई, कि जिसके तन की अर्थात जिसके शरीर की झाई मतलब छाया, छाया मात्र पड़ने से श्याम हरिदुति हो, श्री कृष्ण हरिदुति वाले हो जाते हैं, चमक वाले हो जाते हैं, हरित हरित चमक वाले हो जाते हैं, अर्थात प्रसन्न हो जाते हैं। कि वहीं राधा नागरी चतुर राधा मेरे सांसारिक बाधाओं को दूर करे, जिनके तन की शरीर की छाया मात्र पड़ने से श्री कृष्ण हरित चमक वाले हो जाते हैं, अर्थात प्रसन्न हो जाते हैं। इसका दूसरा अर्थ हम इस प्रकार से ले सकते हैं कि वे चतुर राधा मेरी बहु बाधाएं दूर करे, वे चतुर राधा मेरी बहु बाधाएं सांसारिक बाधाएं दूर करे, जिनकी झलक मात्र पड़ने से सारे पाप दूर हो जाते हैं। इस प्रकार से यहाँ पे भी दो अर्थ बताए गए एक ही दोहे के माध्यम से। तो ये इसका अर्थ है, व्याख्या है। अब विशेष बात जो होती है जो एग्जाम में पूछी जाती है, प्रसंग व्याख्या कीजिए, उसमें हम शुरुआत में प्रसंग लिखते हैं, फिर व्याख्या लिखते हैं और फिर विशेष होता है। तो विशेष में हम इस प्रकार से लिख सकते हैं कि इसकी भाषा के बारे में बता देंगे कि साहित्यिक ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है, शैली आलंकारिक है, चमत्कार प्रदर्शन किया गया है, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है, श्लेष अलंकार का प्रयोग किया गया है, ये सब बातें हम विशेष में लिख सकते हैं। यहाँ पे देखो, श्याम में और हरिद्युति में दो अर्थ लिए गए हैं, मतलब एक शब्द के दो अर्थ हैं, वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है? श्लेष अलंकार होता है। श्याम के यहाँ पे दो अर्थ लिए गए हैं, एक तो कृष्ण हो गया और एक हो गया पाप, कृष्ण और पाप। जब श्याम का अर्थ कृष्ण होगा तब हरिद्युति का अर्थ होगा हरी चमक या प्रसन्नता, और जब श्याम का अर्थ पाप होगा तब हरिद्युति का मतलब होगा दूर होना या प्रभावहीन हो जाना, कि मेरे सारे पाप दूर हो गए अर्थात प्रभावहीन हो गए हैं। तो ये हुआ पहला दोहा। अब हम अगला दोहा देखते हैं। तो पर वारो उर्वशी सुनी राधी के सुजान, तू मोहन के उर्वशी वह उर्वशी समान। तो पर वारो कि तुम्हारे ऊपर मैं वारो, वारो मतलब होता है न्योछावर। क्या होता है? न्योछावर करता हूँ, कि तुम्हारे ऊपर मैं वार देता हूँ। किसको? उर्वशी को। उर्वशी तीन बार आया, उर्वशी, उर्वशी और उर्वशी। सुनी राधी के सुजान, सुजान मतलब चतुर, मोहन यहाँ पे है मनमोहन मतलब कृष्ण, उर मतलब हृदय, बसी मतलब बसी, हृदय में बसी, वह, वह मतलब होकर, उर्वशी के समान होकर, उर्वशी मतलब हृदय को वश में करने वाली के समान होकर। इस दोहे में राधा जी के सौंदर्य और श्री कृष्ण पर उनके प्रभाव का वर्णन किया गया है। राधा के सौंदर्य के बारे में और श्री कृष्ण पर उस सौंदर्य के प्रभाव का वर्णन किया गया है। तो हम इसकी व्याख्या कुछ इस प्रकार से कर सकते हैं। कवि बिहारी कहते हैं कि हे चतुर राधा जी, देखो सुनी राधिके सुजान, सुजान मतलब चतुर, हे चतुर राधि राधिका जी, मैं आपकी सुंदरता पर, मैं आपकी सुंदरता पर वारो उर्वशी। उर्वशी है स्वर्ग की सबसे सुंदर अप्सरा का नाम, कि मैं आपकी सुंदरता पर स्वर्ग की सबसे सुंदर मानी जाने वाली अप्सरा उर्वशी को भी न्योछावर कर सकता हूँ। तो पर वारो उर्वशी सुनी राधिके सुजान, कि हे चतुर राधिका जी, मैं आपकी सुंदरता पर स्वर्ग की सबसे सुंदर समझी जाने वाली अप्सरा उर्वशी को भी न्योछावर कर सकता हूँ। तू मोहन के उर्वशी, तू मोहन के उर्वशी, वह उर्वशी समान, कि आप तो तू मतलब आप तो, राधिका जी को संबोधित करते हुए कवि कह रहा है कि तू मोहन के उर बसी, कि तू तो मोहन के उर में बसी है। मोहन मतलब कृष्ण और मोहन मतलब मन को मोहने वाले, कि तू तो जो दूसरों का मन मोहते हैं, सभी का मन मोहने वाले जो श्री कृष्ण है ना, उनके मन में बसी है। उर मतलब हृदय में बसी है या मन में बसी है। वह उर्वशी समान, और किसके समान होकर बसी है? उर को वश में करने वाले के समान होकर, अर्थात हृदय को मन को वश में करने वाले के समान होकर तू श्री कृष्ण के हृदय में बसी है या बस गई है। यहाँ पे तीन उर्वशी हैं। पहले उर्वशी का अर्थ है अप्सरा। कौन सी अप्सरा? स्वर्ग की सुंदर अप्सरा, जो सबसे सुंदर अप्सरा है उसका नाम है उर्वशी। दूसरा उर्वशी है, ये है हृदय में बस गई, हृदय में बस गई। और जो तीसरा उर्वशी है ये है उर को वश में करने वाली या हृदय को वश में करने वाली। हृदय या मन भी बोल सकते हैं, हृदय को वश में करने वाली। कि तू हृदय को वश में करने वाले के समान होकर, वह मतलब होकर तूने श्री कृष्ण के हृदय को भी वश में कर लिया है या उनके हृदय में बस गई है। इस प्रकार से ये इसका अर्थ है। आगे के दोहों का अर्थ हम अगले वीडियो में देखेंगे। वीडियो लंबा हो गया है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।